आठ सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर के घने में बसा इंडो नेपाल से सटा इकलौता दुधवा नेशनल पार्क सैलानियों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। दुधवा के घने जंगलों में दुर्लभ प्रजाति के वन्य जीवों का दीदार भी देशी विदेशी सैलानियों को हो जाता है। मानसून सत्र के चलते 15 जून को दुधवा पर्यटकों के लिए बंद हो जाया करता है। वहीं दुधवा के घने जंगल की बात करें तो दुधवा में सैलानियों के आने जाने का राज दुधवा के जंगलों में विचरण करते बंगाल टाइगर है, जिसको देखने के लिए देश विदेश से सैलानी दुधवा पहुंचते हैं। वहीं बंगाल टाइगर के अलावा यहाँ लेपर्ड, राइनो, हाथी, भालू, हिरन, बारहसिंगा आदि और अनेकों प्रजाति के पंछी पाए जाते हैं, जो दुधवा जंगल की शान कहलाते हैं। आपको यह भी बता दें कि इन दिनों दुधवा टाइगर रिजर्व में corona के चलते पार्क बंद होने और इंसानों की दखल न होने से अब बाघों का कुनबा तेजी से बढ़ता दिखाई दे रहा है। इन दिनों दुधवा के घने जंगलों में बाघ विचरण करते आसानी से दिखाई दे रहे हैं। वहीं दुधवा पार्क प्रशासन के मुताबिक यहाँ सबसे ज्यादा बंगाल टाइगर यानी कि बाघ देखा जा रहा है। बता दें कि बाघों को बचाने के लिए भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही संस्था राष्ट्रीय बाघ संरक्षण स्वाधिकरण, जो प्रत्येक चार वर्षों में बाघों की संख्या के आकलन के लिए भारतीय वन्यजीव संस्थान के सहयोग से करवाती है। देखा जाए तो जहां सन 2014 में दुधवा टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या करीब सड़सठ के आसपास थी, वहीं अब सन 2018 की बात करें तो अब टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या बयासी के करीब पहुंच चुकी है। वहीं यदि हम पूरा टाइगर रिजर्व सहित अन्य आसपास जंगल के इलाके की बात करें तो वहां भी 25 के करीब बाघों की संख्या, जिससे अब दुधवा में बाघों की संख्या कुल मिलाकर 107 हो चुकी है, जिससे अब पूरे पार्क प्रशासन सहित वन्यजीव प्रेमियों में खुशी का माहौल दिखाई दे रहा है। corona के शुरुआती दौर से ही यूपी का इकलौता दुधवा नेशनल पार्क बंद चल रहा है। इसकी वजह से इस समय इंसानी दखल नहीं है। ऐसे में अब बाघों को उचित आवास और माहौल मिला। यही कारण है कि अब दुधवा टाइगर रिजर्व में किशनपुर सेंचुरी के अलावा भी अन्य जगहों पर बाघ दिखाई दे रहे हैं।
इंडो नेपाल पर बसा दुधवा टाइगर रिजर्व दुर्लभ वन्यजीवों की खान है, जहां पर हाथी, बाघ, हिरन, गेंडा जैसे दुर्लभ वन्यजीव खुले में विचरण करते दिखाई देते हैं। लेकिन ऐसे में वन्यजीव प्रेमियों के लिए खासी खुशी की खबर सामने आई है, जहां पर बाघ संरक्षण योजना के तहत चला जा रही संस्था की गणना के अनुसार बाघों की संख्या में इजाफा हुआ है। जहां सन 2014 में बाघों की संख्या सत्तासी बताई जा रही थी, वहीं सन 2018 की गणना के अनुसार बाघों की संख्या 107 हो गई है, जिसके चलते पार्क प्रशासन सहित वन्यजीव प्रेमियों में खासी खुशी देखी जा रही है।
मेरा नाम आसिफ हुसैन है और हम लोग यहाँ अक्सर आया जाया करते हैं। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारा फेवरेट उद्यान है और जैसा कि corona महामारी के चलते और ये सब जीवन अस्त व्यस्त हो गया था, वहीं एक तरफ दूसरी तरफ देखा जाए तो जंगल के वातावरण को बहुत ही मतलब इंसानों की आवाजाही से उस चक्कर में वातावरण में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। और जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि अक्सर यहाँ पे वैसे तो कभी टाइगर दिखते नहीं थे, लेकिन अब जो है हम लोग जब जाते हैं तो कहीं ना कहीं मतलब उनके दर्शन हो जाते हैं। और एक तरीके से ये भी है कि हमारे यहाँ पर वैसे टाइगरों की संख्या कम थी, अब इस समय जो है वो काफ़ी वृद्धि हो गई है, 107 बताई जा रही है इस समय। तो हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है। हमारे यहाँ बहुत दूर दूर से लोग बंगाल टाइगर देखने के लिए आते हैं और पर्यटक भी बहुत दूर दूर से आते हैं और ये हमारे लिए बहुत ही खुशी का माहौल है।